हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू असास किचिन कॉर्णर आज हम बनाएंगे आउला और बिर्ची का चटपट्टा और टेस्टी अचार जो बहुत ही जल्दी बनकर तयार हो जाता है अचार बनाने की इंग्रेडियंट्स लोट कर लीजिए आउलो को बॉयल करना है इसमें पानी डाल कर इसको लगभग दस मिनिट के लिए गैस पर बॉयल होने के लिए रख दीजिए फ्लेम को पहले हाई रखिए फिर मीडियम कर दीजिए दस मिनिट बाद आप चेक करिए इसको दबा के देखिए अगर फूट रहा है तो आउला पक चुका है नहीं तो थोड़ी देर और ओबा लीजिए ठंडा होने के बाद इसकी गुठलियां अलग कर लीजिए और इसके पीसे को भी अलग-अलग कर लीजिए अगर आप चाहें तो आउले को कुकर में भी बॉ कर सकते हैं इस तरह से सारे गुठलिया निकाल के पीसे को लग कर लीजिए मैंने आठ से दस हरी मिर्ची ली है यह मोटी वाली हरी मिर्ची है जो कम तीखी होती है इसको दो के लंबे-लंबे तुकडों में कट कर लिया है अब इक गैस पर पहर रखके उसमें 3 टीश्पून म 1 पिंच हिंगrando, 140 पीश्पून जीरा, 140 पुची सपून मोटी सॉंफ। Chief Smhere 일반 हाप टीश्पून मैती दाना पाऊडर स्लेधी मैंने भून्ः मैती का पाऊडर लिया है अगर आप आपके पास नहीं है तो आप डारेक्ग मैती दाना भी डाल सकते हैं 1.5 टीज़पून हल्दी पाउडर 1.5 टीज़पून धनिया पाउडर इसको अच्छे से मिलाए और मिर्ची को इसमें डाल दीजिए और चलाते रहें फ्लेम को मीडियम रखिए मिर्ची एक दम कच्छी है इसलिए इसको एक मिनित तक लो फ्लेम पर लगातर चलाते हुए और अच्छे से मिक्स करना है फ्लेम को लो ही रखना है अब इसमें एड़ करिए आधा चम्मच अल्दी पाउडर मिक्स करते रहें और लास्ट में हमको एड़ करना है इसमें नमक जो मैंने दो चम्मच जाला है अगर आप कम या जादा जैसे भी पसंद करते हों आप अपने स्वाद के साफ से नमक डाल सकते हैं अचार है तो अचार में नमक थोड़ा जादा ही ठीक लगता है इसलिए मैंने दो चम्मच नमक डाला है इसको चलाईए सारा मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए और हमारा अचार रेड़ी है लीजे चटपटा खटा खटा चेश्टी अचार बनकर तयार है जो बड़ी ही जल्दी बन जाता है वो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है तो इसकी बात ही अलग होती है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो अपने कमेट जरूर दीजे शेयर कीजे और मेरे चैनल को ल जल्द ही मुलाकात होगी तब तक के लिए नमस्कार बाई बाई